Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, विंटर सीजन है और फूलों की बहार है बगिया में। सभी का Garden इस समय बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। तो आज मैं आपको बताऊंगी लगभग 35 से ज़्यादा ऐसे प्लांट जिनको विंटर में हमें लाना चाहिए। बहुत लोगों के दिमाग में ऐसा रहता है कि विंटर सीजन में हमें कौन से प्लांट लेने चाहिए, तो आज इसी टॉपिक पर बात करेंगे और बताऊंगी मैं कि विंटर में हमें नर्सरी से कौन-कौन से प्लांट लेने चाहिए और हमारे Garden में ये प्लांट ज़रूर होने चाहिए जिससे कि हमारा Garden जो है बहुत ही खूबसूरत दिखे। तो सबसे ज़्यादा हेवी फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है वो है पिटूनिया। पिटूनिया के इतने सारे कलर्स आते हैं फ्रेंड्स, बहुत प्यारे प्यारे कलर्स आते हैं। पिटूनिया को ज़रूर आप लेकर आइए। इसका प्राइस वैसे तो विंटर सीजन के जितने भी प्लांट हैं उनके प्राइस आपको 25 या 30 रुपीज़ में मिल जाएंगे। पिटूनिया की कटिंग भी आप ग्रो कर सकते हैं और एक प्लांट से ढेर सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। और इस समय फ्रेंड्स थोड़ा मौसम ख़राब है तो मेरी आवाज़ भी थोड़ी सी बैठ गई है और सर्दी सा हो गया है, थोड़ा तबीयत ठीक भी नहीं लग रहा है। तो चलिए ये बताती हूँ कि सर्दी में आपको कौन-कौन से प्लांट अपने Garden में ऐड करने चाहिए। तो पिटूनिया को आप बिल्कुल मत भूलिए, पिटूनिया को लेकर आइए। सिंगल पेटल में आते हैं, डबल पेटल में आते हैं। ये सारे जो आप देख रहे हैं ये डबल पेटल वाले पिटूनिया हैं और बहुत प्यारे प्यारे से कलर्स आते हैं। नर्सरी में यदि आप लेकर आते हैं इन प्लांट को तो जब इनमें फ्लावरिंग हुई होती है तभी उन प्लांट को लीजिए, जिससे कि क्या होगा फ्रेंड्स, आपके Garden में अलग-अलग कलर के पौधे आएंगे। मैं तो बेबी प्लांट लेकर आई थी, इस कारण से मेरे जितने भी प्लांट हैं लगभग 2-3 प्लांट आप देख रहे हैं लाइट पिंक और डार्क पिंक कलर के एक ही जैसे हो गए हैं। तो पिटूनिया को लाना मत भूलिए। जीनिया है, जीनिया को भी आप ला सकते हैं। ये मेरा अनहेल्दी प्लांट है, एक ही प्लांट है। और मेरे Garden में ना फ्रेंड्स जो जीनिया का प्लांट है वो बच नहीं पाता है, पता नहीं क्या रीज़न है, आ, सक्सेस नहीं हो पाता है, दिक्कत होता है। लेकिन आप ज़रूर लेकर आइए। जीनिया में बहुत सारे कलर्स, रेड, वाइट, रानी कलर, बहुत सारे कलर्स मिल जाते हैं। ये है देखिए साल्विया का प्लांट, बहुत ही खूबसूरत। एक स्टिक में जो है एक स्टिक निकलती है, उसमें बंचेज में फ्लावर्स आते हैं इस तरह से। इसमें कलर आपको पर्पल, रेड, वाइट और गाजरी, बहुत सारे कलर्स आपको, येलो, बहुत सारे कलर्स मिल जाएंगे। और ये भी जो है कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। ट्वेंटी फाइव रुपीज़ से थर्टी रुपीज़ में आपको मिल जाएंगे। साल्वा, साल्विया जो प्लांट है वो बहुत ही खूबसूरत दिखता है। और मुझे तो फ्रेंड्स अगर अपनी बात कहूँ तो मुझे रेड कलर बहुत प्यारा लगता है, बहुत ही खूबसूरत लगता है। विंटर सीजन के प्लांट में एक और प्लांट है वो है जरबेरा। जरबेरा में आपको हाइब्रिड भी मिल जाएगी और ये वाली जो है मेरी देसी है और देसी वाले की ज़्यादा देखभाल नहीं करनी पड़ती है। ये आपके पास एक बार यदि आप Garden में ऐड करते हैं तो सालों साल बना रहता है। और एक स्टिक निकलती है और स्टिक में इस तरह के फ्लावर्स आते हैं और ये लगभग 15 दिनों तक खिले रहते हैं, इनके जो फ्लावर होते हैं। तो जरबेरा को लाना मत भूलिएगा। और हाइब्रिड जरबेरा जो होती है वो इस तरह की होती है, देखिए, लेकिन ये देसी है, इसी तरह की होती है। और उनके जो पंखुड़ियाँ हैं वो थोड़ी बड़ी बड़ी साइज़ की होती है और फ्लावर्स भी बड़े होते हैं। लेकिन हाइब्रिड जरबेरा जो है मेरे Garden में नेक्स्ट ईयर के लिए नहीं बच पाता है, उसको बारिश के पानी से बचाना पड़ता है। और ये देसी वाले जो है बहुत ही आसानी से इजी से चल जाते हैं।
अगला प्लांट है वो है एस्टर का। एस्टर की एक बात बताऊँगी, किसी को अच्छा भी लगेगा और किसी को शायद ख़राब भी लगेगा। इसमें सिर्फ एक ही बार फ्लावर आते हैं, उसके बाद ये प्लांट ख़राब हो जाता है। देखिए मेरे भी प्लांट अब लगभग ख़राब से ही हो रहे हैं, इनको मुझे निकाल कर हटाना पड़ेगा। लेकिन जब इनमें फ्लावरिंग होती है, वन टाइम होती है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत होती है। देखिए कलर्स मेरे पास कितने सारे हैं, पर्पल कलर, डार्क रानी colour, yellow colour, pink colour. Ixora है, एक्जोरा तो विंटर सीजन का प्लांट नहीं कहूँगी, ये तो परमानेंट प्लांट है। एक बार लाएंगे हमेशा Garden में आपके पास बना रहेगा और बारह महीना फ्लावरिंग करता है। इसमें डॉर्फ वैरायटी, लॉन्ग वैरायटी, दोनों वैरायटी मेरे पास है। लगभग एक्जोरा के मेरे पास दस प्लांट हैं अलग अलग कलर के। एक प्लांट और है वो है पोंसेटिया। इसमें फ्लावरिंग तो नहीं होती है, लेकिन आप देख ही रहे हैं ग्रीन पत्तियों में ऊपर की जो पत्तियां होती है वो कलरफुल होती हैं। दो मैंने कटिंग और लगाई है रेड कलर की जो ग्रो हो गई है। पोंसेटिया में आपको येलो, वाइट, पिंक, रेड बहुत सारे कलर्स मिल जाएंगे जो फूलों की कमी को दूर करते हैं और इतने खूबसूरत पत्तियां होती हैं इनकी जो देखने में बहुत प्यारे लगते हैं। देखिए दो कटिंग है, मैंने कटिंग लगाई है और ये भी ग्रो हो गई है। तो पॉन्सेटिया को भी अपने Garden में ऐड कर सकते हैं, ये तीस से चालीस रुपए में मिल जाते हैं। परमानेंट प्लांट में कहूँगी यूफोरबिया मिली है, ये विंटर में भी, रेनी में भी और समर सीजन, तीनों सीजन में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। कांटेदार पौधा है, लेकिन कहते हैं कांटेदार जरूर है, लेकिन फ्लावर देखिए कितने खूबसूरत फ्लावर आते हैं फ्रेंड्स इसमें। तो आप इनको ज़रूर अपने Garden में लाइएगा। नेक्स्ट प्लांट है वो है गुलदाउदी का प्लांट। तो गुलदाउदी में तो बहुत सारे कलर्स आते हैं, देखिए लाइट पिंक, डार्क पिंक, रानी, येलो, गाजरी, रेड, बहुत सारे कलर्स। अगर कलर्स गिनाने जाऊंगी तो मेरा वीडियो ही पूरा लंबा हो जाएगा। तो जो जो मेरे पास कलर अभी इस समय खिल रहे हैं आप देख ही रहे हैं, तो बहुत प्यारा कलर है, बहुत ही खूबसूरत। और ये प्लांट तो आप यदि एक बार अपने Garden में ऐड करते हैं तो इसकी कटिंग ले लेकर आप जून जुलाई में ढेर सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं और ये प्लांट हमेशा आपके पास बना रहेगा, कभी आपको छोड़कर नहीं जाएगा। इसका भी जो प्राइस है वो अभी ट्वेंटी फाइव थर्टी रुपीज़ ही है नर्सरी में। आप ज़रूर इस समय भी आप ऐड कर सकते हैं जनवरी में और बहुत खूबसूरत अपने Garden को बना सकते हैं। इनके फ्लावर बहुत सुंदर होते हैं, बहुत प्यारे होते हैं। और देखिए मेरा Garden ऐसा लग रहा है गुलदाउदी के फ्लावर के बिना तो फ्रेंड्स मैं कहूँगी आपका Garden अधूरा है। बहुत ही सुंदर लगते हैं, बहुत प्यारे प्यारे कलर्स आते हैं। तो इसको भी आप अपने Garden में सर्दियों में जो है विंटर में ज़रूर ऐड करें, बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत खूबसूरत होते हैं। तो विंटर सीजन में तो फ्लावरिंग प्लांट की इतनी ज़्यादा तादाद होती है कि आप लाते लाते थक जाएंगे, लेकिन फ्लावरिंग प्लांट ख़त्म ही नहीं होंगे विंटर के। और हकीकत में कहूँ तो जो हम गार्डनर्स हैं उनके लिए तो विंटर सीजन जो है बिल्कुल स्वर्ग की तरह लगता है हमारा Garden. नेक्स्ट प्लांट है वो है देखिए कैलेंडुला। कैलेंडुला में भी दो कलर मेरे पास है, एक लाइट कलर है, लाइट येलो, और ये डार्क ऑरेंज कलर। बहुत प्यारे आते हैं, ये भी बहुत ही सुंदर लगते हैं, बिल्कुल मेरी गोल्ड की तरह ही होते हैं। और इसके भी फ्लावर जो है हफ्ते दिनों तक रहते हैं प्लांट में। तो इसे भी आप कैलेंडुला को भी अपने Garden में ऐड कर सकते हैं। और इसमें वाटरिंग का आपको ध्यान देना है, ओवर वाटरिंग नहीं करनी है, नहीं तो ये प्लांट जो है ख़राब हो जाता है।
और देखिए बिल्कुल स्टार की तरह दिखने वाला प्लांट है, ये है वर्बीना। वर्बीना में भी बहुत सारे कलर्स आते हैं, इसे भी आप ऐड कर सकते हैं। नेस्ट्रेसियम है, इसमें येलो और लाइट येलो और डार्क ऑरेंज कलर के फ्लावर आते हैं। अभी मेरे प्लांट में तो फ्लावरिंग नहीं हुई है। तीन प्लांट है, तीनों में देखिए इनकी ग्रोथ दिखा रही हूँ आपको, और इसके जब फ्लावर आएंगे वो भी आप लोग से ज़रूर शेयर करूँगी। इसमें खुशबू होती है, वैसे तो ये मेडिसिनल प्लांट है, इसे भी आपको अपने Garden में ज़रूर लाना चाहिए। अगला प्लांट है फूलों की बरसात करने वाला कहा जाए वो है कैलेंचू। देखिए कितना प्यारा डार्क रानी कलर है, red colour, yellow colour, white colour. और अभी तक फ्रेंड्स हर वीडियो में मैं आपको बोलती हूँ मैं लेकर आऊँगी, लेकिन मुझे नर्सरी में जो है ये सारे कलर्स नहीं मिल पा रहे हैं। लगता है कि नेक्स्ट ईयर मैं ऑनलाइन ज़रूर परचेज़ करूँगी, अब तो नहीं मंगाऊंगी अभी। और ये देसी वाले हैं, तो देसी वाले बहुत आसानी से आपके Garden में रह जाते हैं, चल जाते हैं। बारिश के पानी से दोनों प्लांट को बचाना पड़ता है, चाहे वो हाइब्रिड हो चाहे वो देसी वाले हों। और ये भी कटिंग से बहुत ईजिली ग्रो हो जाते हैं, बस वाटरिंग का ध्यान देना है, ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। अगला प्लांट देखिए, ये भी एक्जोरा है, डॉर्फ वैरायटी का है और ये थोड़ा अलग सा है, इसमें छोटे छोटे से फ्लावर्स आते हैं रेड कलर के। तो इस तरह के जो प्लांट है उसको विंटर में आप अपने Garden में ऐड कर सकते हैं और अपने Garden को बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं। कुछ प्लांट है उनका नाम मैं बता देती हूँ जो मेरे पास इस समय नहीं है। तो पिटूनिया में सिंगल पेटल पिटूनिया मेरे पास नहीं है, गजानिया नहीं है फ्रेंड्स, वर्बीना के बहुत सारे कलर्स नहीं है, एक ही कलर्स हैं। इनको भी आप जो है गार्ड नर्सरी जाते हैं तो इस समय ला सकते हैं। बहुत खूबसूरत जीनिया है, जैसे जीनिया मैंने आपको एक ही प्लांट दिखाया है। और सबसे खूबसूरत देखिए मेरा ये है हिबिस्कस। हिबिस्कस के हाइब्रिड वैरायटी जो है विंटर में बहुत अच्छे अच्छे मिलते हैं और उनके कलर बहुत प्यारे लगते हैं। यह है थम्बर्गिया। थम्बर्गिया जो है वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, एक ही बार आपको लाना पड़ता है। और इसकी कटिंग तो आप लोगों ने देखी है मेरे Garden में, जो मेरे डेली व्यूवर्स हैं। एक प्लांट से मैंने लगभग 10 से 12 प्लांट तैयार कर लिए हैं और इसमें मॉर्निंग ग्लोरी की तरह इसमें फ्लावर आते हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं। देखिए मेरा प्लांट कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा है। परमानेंट प्लांट में है ये, वो है फर्स्ट लव का प्लांट। फर्स्ट लव में मेरे पास येलो और पिंक कलर के हैं, बहुत सुंदर है ये, तो वो बारह महीना फ्लावरिंग करता है। देखिए विंटर में भी कितनी अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। तो आज लगभग मैंने आपको बहुत सारे प्लांट बताए हैं। गजानिया है, गजानिया भी आप अपने Garden में ऐड कर सकते हैं। डॉग फ्लावर है फ्रेंड्स, देखिए ये है, इसमें भी आपको डार्क रानी, गाजरी colour, red colour, yellow colour, white colour, बहुत सारे कलर्स मिल जाएंगे। डॉग फ्लावर, डॉग फ्लावर जो है विंटर का बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है, इसे लाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और इसे अपने Garden में एक बार लाते हैं और इसकी कटिंग ले लेकर अभी भी आप बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। मेरी गोल्ड है, विंटर में मेरी गोल्ड ना लाएं ऐसा तो कभी हो नहीं सकता है।
मेरीगोल्ड हमारे Garden में चार चाँद लगाते हैं और इनको देखकर आँखों को एक सुकून सा महसूस होता है। और इसे आप ज़रूर लेकर आएँ विंटर में और बहुत प्यारे कलर्स है, light yellow, dark yellow, orange colour, दो कलर है। आजकल तो वाइट कलर भी मिलने लगे हैं गेंदे में जो है मेरीगोल्ड में वाइट कलर भी आने लगे हैं हाइब्रिड, उसे भी आप ऐड कर सकते हैं। ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में मिल जाते हैं गेंदे के प्लांट, थर्टी रुपीज़ नहीं, हमारे यहाँ ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। और इम्पेशन है, इम्पेशन में आपको हाइब्रिड वैरायटी मिल जाएगी, बहुत प्यारे प्यारे कलर्स। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज का वीडियो ज़रूर आपको पसंद आया होगा। और विंटर में कौन कौन से प्लांट आपको ऐड करने चाहिए, नर्सरी जाते हैं तो कौन कौन से प्लांट लाना चाहिए आज मैंने बताया है। तो फिर मिलती हूँ, बाय बाय।